फरतपूर जिले में भी अब कोरोना ने विस्तार से अपने पैर फैला लिये हैं सिके चलते बीते चार दिनों में ही कोरोना पॉजिटिव मरीजों का आकड़ा 165 से बढ़कर 297 पर पहुच गया बावजुदस के नगर निगम शेत्र में जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन की फिलहाल भी सुस्ती दिखाई दे रहे हैं इससे जो कोरोना की संक्रुमन की रोक्थाम के लिए बनाए गए नियम है उनकी हर जगह अवहिलना होती नजर आ रहे है कोरोना वारस ने पुलिस, सबजी विक्रेताओं तथा चिकित्सा वभाग में भी अपनी दस्तक दे दी है भरतपूर नगर निगम की लगभग तीन दर्जन कॉलिनीज में कोरोना आके पॉजिटिव फिलहाल मरीज मिले है इसके बाद प्रशासन ने अतिहातन नगर निगम शेत्र में भी कर्फियों लगा दिया बाजार का समय भी सुबह आठ बजे से दो पहरे एक बजे तक के लिए किया गया लेकिन जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन की लापरवाही का आलम ये है कि बाजार में लोगों की भीड यहां पर जमी रहती है कई जगह पर तो जाम की स्तिती पैदा हो गई दुकान पर सामाल लेने के लिए ग्रहाकों के लिए बनाए गए घेरे अब अपना महत्व खो चुके है दुकान पर आयव व्यक्ति को सामाल लेने के इतनी जल्दी होती है फ्रुशासन ने सभी के लिए मास्क बहनना अनिवारे किया है लेकिन फ्रुशासन की सक्ति के अभाव में जनता अबला परवाह हो गई है यही कारण है कि कोरोणा पॉजिटिव का जो आकड़ा है वो फिर से बढ़ने लगा है जबकि कुछ समय पहले ये आकड़ा घटने लगा था बहत्पुर जिले जो मैं खास्तवार पर अफील करना चाहूँआ कि जिस तरह से चौथे लोगडाउन के अंदर भगतपुर के अंदर मरीजों की संख्या में पॉजिटिव केसिस की संख्या में एजाफा हुआ है उसको देखते हुए हमें बहुत सतर्क रहने की जरुवत है कोरोना हमारी से लड़ाई लड़ने में अपने खुद के बचाव करने में अपने परिवार का बचाव करने के लिए हमें बहुत सतर्क रहने की जरुवत है गाइड लाइन जो केंदर सरकार द्वारा राज्य सरकार द्वारा दी गई है उन सब को बहुत सक्ती से पालना करें